हेलो एवरीवन, सो अब हम अपनी नई कैटेगरी शुरू करने वाले हैं जो कि है Ancestor Problems, है ना। बहुत ही फेमस कैटेगरी है, इससे बहुत अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स पूछे जाते हैं, बहुत ही फेमस प्रॉब्लम्स है और in fact you can easily expect one और two problems from this category in your interviews, है ना। तो देख लेते हैं इस कैटेगरी में है क्या। सबसे पहले तो जैसा कि नाम सजेस्ट करता है, इसमें हम जो भी प्रॉब्लम्स, अ, करेंगे वो एंसेस्टर से रिलेटेड होंगी, है ना। तुमको किसी का एंसेस्टर निकालना है, तुमको नोड और एंसेस्टर के बीच का डिफरेंस निकालना है, इस टाइप की प्रॉब्लम्स। एंसेस्टर क्या होता है, देखो यहाँ पे जैसे कि एक ट्री है, है ना, ये इसका एक चाइल्ड है, ये इसका एक चाइल्ड है, और ये इसका एक चाइल्ड है, और ये इसका एक चाइल्ड है। ये अगर एक नोड है तो ये इसका एक एंसेस्टर हुआ, है ना, ये भी इसका एक एंसेस्टर हुआ। लेकिन अगर तुम यहाँ से दूसरा पाथ लेके नीचे जाने लगो, है ना, मान के चलो तुम यहाँ चले गए, तो ये इसका एंसेस्टर नहीं होगा। उसी तरह ये भी इसका एंसेस्टर नहीं होगा, लेकिन यहाँ से रूट तक जाने में जितने भी एलिमेंट्स मिलेंगे तुम्हें वो उसके एंसेस्टर कहलाएंगे, है ना। रूट अल्टीमेट एंसेस्टर है इसका। उसी तरह डिसेंडेंट्स हो गए, है ना, रूट के ये सारे डिसेंडेंट्स हैं, ये भी इसका डिसेंडेंट है, ये भी इसका डिसेंडेंट है। इस नोड के कितने डिसेंडेंट है, ये और ये, ये इसका डिसेंडेंट नहीं है, है ना, क्योंकि यहाँ पे जाने के लिए तुमको पहले ऊपर जाना पड़ेगा फिर नीचे आना पड़ेगा, है ना। डिसेंडेंट जाने के लिए तुमको सिर्फ नीचे जाना है और एंसेस्टर पे जाने के लिए तुमको सिर्फ ऊपर जाना है उसी पाथ पे। तुम जैसे ही नीचे आने लगोगे मतलब वो एंसेस्टर नहीं कहलाएगा। तो इस टाइप की जो प्रॉब्लम्स होती हैं मेनली रिकर्शन से इजीली सॉल्व हो जाती हैं। इनफैक्ट अभी हम ट्रीज में जितने सारे प्रॉब्लम्स कर रहे हैं वो सब रिकर्शन से ही कर रहे हैं। इसको भी हम रिकर्शन से इजीली हैंडल करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग कैटेगरी है, बहुत ध्यान से सुनना, मज़ा आएगा, है ना, और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलो इसके प्रॉब्लम सॉल्व करना शुरू करते हैं।